है प्रीत जहां की रीत सदा मैं गीत वहां के गाता हूं भारत का रहने वाला हूं भारत की बात सुनाता हूं ऐसे बोल को अमर करने वाले सदी के महान अभीनेता मनोच कुमार जिनोंने भारत में प्रीत को रीत बना दिया मनोच कुमार की पैदाशी 24 जुलाई 1937 को एप्टाबाद मौजूदा पाकिस्तान में हुई थी विवाजन के समय इनका परिवार दिली के एक शर्नार्थी कैंप में आकर रहा कुछ दिनों बाद दिली के राजिन्रनगर इलाके में जाकर बस गए इनके माता पिता के द्वारा दिया गया नाम हरी किशन गिरी गुस्वामी था फिल्मी जगत में कदम रखने के साथ ही इनके नाम बदलने का सिलसिला शुरू हुआ पहले मनोज कुमार उसके बाद फिल्म से हासल स्टारडम से इन्हें भारत कुमार के नाम से जाना जाने लगा अभीने जगत में मनोज कुमार को पहचान दिलाने वह सूपर हिट साबित करने का श्रे निर्माता और फिल्म निर्देशक विजे भट को जाता है जिनोंने 1962 में फिल्म हरियाली और रास्ता में अभीनेता मनोज कुमार को लीड अक्टर के तौर पर रोल दिया और फिल्म हिट साबित हुई फिल्म में बतौर को अक्टर माला सिन्हा को लिया गया था माला और मनोज की जोड़ी को फिल्मी परदे पर काफी सरहाया गया वैसे मनोज की पहली फिल्म फैशन 1957 में रिलीज हुई जिसमें मनोज का रोल एक भिकारी के रूप में था मनोज कुमार को जिन खास फिल्मों के लिए याद किया जाता है उसमें 1962 में प्रदर्शित हरियाली और रास्ता, दस नंबरी, हिमाले की गोद में, सन्यासी, क्लर्क, शहीद, वो कौन थी, उपकार, नील कमल, पूरब और पस्चिम, शोर, क्रान्ती, मैदान जंग, पत्थर के सनम आदी फिल्में शामिल है